नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
आ गया क्या? स्टार्ट हो गया? चलिए अगली क्लास में यहाँ चालू करते हैं। किसके बारे में हम लोग रामायण काल देख लिया, ठीक है। अब हम लोग महाभारत काल के बारे में संबंध में देखेंगे। तो महाभारत काल में दो ही चीज इंपॉर्टेंट है। एक तो पूछा जाएगा कि इस काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता है। दूसरा चीज क्या पूछा जाएगा, जो बस्तर का इलाका है उसको किस नाम से जाना जाता है। ये एक चीज समझ में आ गया। दूसरा चीज इसमें क्या याद करना है कि महाभारत काल से संबंधित कौन से स्थल हैं, ठीक। तो ये दो चीज यहां से इंपॉर्टेंट है, दो चीज पूछा जाएगा। एक तो स्थलों का नाम पूछा जाएगा और एक यहां से क्या पूछा जाएगा, छत्तीसगढ़ का नाम कौन सा है, बस्तर का नाम कौन सा है, ठीक, समझ में आया। तो चलो देखो महाभारत काल के बारे में यहाँ पे देखेंगे, ठीक। तो महाभारत काल के बारे में जब देखोगे तो इसमें दो ही चीज इंपॉर्टेंट है बोला हूं। एक तो क्या, जो छत्तीसगढ़ का नाम है, छत्तीसगढ़ का नाम किस नाम से जाना जाता है। दूसरा चीज क्या पूछा जाएगा, जो बस्तर का इलाका है, ठीक है, बस्तर को किस नाम से जाना जाता है, ठीक। तो यहां दो चीज इंपॉर्टेंट है, पहले तो ये जान लो। तो देखो छत्तीसगढ़ का नाम यहाँ पे जैसे हम लोग रामायण काल में देखा था दक्षिण कोसल है ना, तो यहाँ पे ये दक्षिण कोसल ना कहा कहकर इसको क्या बोलेंगे, प्राग कोसल कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, प्राग कोसल। प्राग कोसल क्यों कहा जाएगा, जो पांच पांडव हैं, पांच पांडव में सबसे छोटे वाले जो पांडव हैं मतलब सहदेव, उनके द्वारा क्या किया गया था? विजित किया गया था, सहदेव द्वारा विजित क्षेत्र। ठीक है, किसके द्वारा? सहदेव जी के द्वारा विजित जो क्षेत्र था उनके द्वारा जीता गया था। बस्तर को किस नाम से जाना जाता है? तो बस्तर को कांतार के नाम से जाना जाता है। बस्तर को किस नाम से जाना जाता है? कांतार के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे दो चीज याद रखना, एक तो छत्तीसगढ़ का नाम और एक जो हमारा बस्तर वाला इलाका है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो महाभारत काल में कैसे याद करोगे? महाभारत काल में जो प्रसिद्ध प्रख्यात है ना, या प्र, जो अच्छे प्रो लेवल वाले क्या थे, धनुर्धर थे, है ना, वो आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? महाभारत काल में। तो महाभारत काल में कौन से प्रख्यात योद्धा लोग थे? तो प्रख्यात से प्राक याद कर सकते हो क्या? ठीक है, तो प्राग कौशल कहा जाएगा किस नाम से? महाभारत काल को। जबकि बस्तर वाले एरिया को क्या कहा जाएगा? कांतार के नाम से जाना जाएगा। बस्तर वाले क्षेत्र को कांतार के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, इसमें से दो पर्व का नाम भी पूछेगा। पर्व मतलब महाभारत के भीष्म पर्व में क्या कहा जाएगा और महाभारत के सभा पर्व में किस नाम से जाना जाता है। ठीक, तो एक तो दो नाम इस आधार पे समझे हम लोगों ने, और एक किस पर्व में, जो महाभारत के भीष्म पर्व में, भीष्म पर्व में किस नाम से जाना जाएगा, और एक सभा पर्व, पर्व में छत्तीसगढ़ के नाम का उल्लेख होगा, और उस नाम का उल्लेख किस नाम के आधार पर किया जाएगा उसको हम लोग देखेंगे। तो देखो, महाभारत के भीष्म पर्व में जो महानदी है, महानदी हमारे छत्तीसगढ़ में बहती है ना, तो छत्तीसगढ़ में महानदी बहती है, उस महानदी का नाम क्या मिलता है जी? महानदी का नाम चित्रोत्पला कहा जाता है। ठीक है, महानदी को किस नाम से जाना जाता है? चित्रोत्पला के नाम से। जब सभा पर्व के बारे में देखोगे, भीष्म पर्व में महानदी को क्या कहा जाएगा? चित्रोत्पला कहा जाएगा। जबकि छत्तीसगढ़ के नाम में कोसल का नाम किसमें आधार पे मिलेगा? सभा पर्व में। तो सभा पर्व में क्या याद रखना? सभा से याद रखना कोसल, या कोसल क्षेत्र कहा जाएगा इसको। ठीक है, तो सभा पर्व में कोसल का नाम मिलेगा। ठीक है, और कोसल का ही उस टाइम क्या कहा जाता था? छत्तीसगढ़ कहा जाता था। ठीक है, तो भीष्म पर्व में महानदी का नाम चित्रोत्पला, जबकि सभा पर्व में कोसल नाम का उल्लेख रहेगा, कोसल के नाम का उल्लेख रहेगा।
ठीक है, तो दो चीज यहाँ पे याद रखना जी। भीष्म पर्व में महानदी का नाम चित्रोत्पला के नाम से उल्लेख किया जाएगा और जबकि सभा पर्व में कौशल के नाम का उल्लेख किया जाएगा। तो ये चार नाम यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे? महाभारत काल में। छत्तीसगढ़ का नाम प्राक कौशल कहा जाएगा। प्राक कौशल इस क्षेत्र को किसके द्वारा विजित किया गया था? सहदेव जी के द्वारा, जो पांच पांडव हैं, है ना, पांच पांडव हैं, पांच पांडव में से सबसे लास्ट वाले कौन है? सहदेव। तो उनके द्वारा विजित किया गया था। बस्तर को किस नाम से जाना जाएगा? कांतार के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। और भीष्म पर्व में महानदी का नाम चित्रोत्पला के नाम से, और सभा पर्व में स से कौशल, स से कौशल याद रखना, तो सभा पर्व में कौशल के नाम का उल्लेख रहेगा, ठीक है। तो पहला चीज तो ये नाम से लेकर के यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस जगह को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, समझ में आया। फिर इसके बाद स्थलों के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है, किसके बारे में? स्थलों के बारे में पूछा जाएगा, ठीक। तो महाभारत कालीन स्थल याद रखना, ठीक है, महाभारत कालीन स्थलों का नाम याद रखना। तो इसको एक ट्रिक के माध्यम से याद रखना जी, ठीक है, ट्रिक के माध्यम से याद रखना। ट्रिक का नाम क्या है याद रखना, रख आस करके याद रखना, ठीक है। अब ये रख आस क्या है, देखो महाभारत काल है, है ना, तो उस पे से लोगों को हर किसी को सीख मिलती है। किस पे सीख मिलती है कि युद्ध नहीं करना चाहिए, खाली फोकट लड़ाई नहीं करना चाहिए, है ना। क्यों? क्योंकि शांति प्रस्ताव भी रखा था, है ना, श्री कृष्ण जी ने, लेकिन दुर्योधन ने कहा क्या कि एक तिनका भर भी जमीन नहीं दूंगा, है ना। तो इस नाम से फिर युद्ध हुआ। तो खाली फोकट झमेले में नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। और दूसरा चीज क्या, इसी महाभारत के दौरान ही श्री कृष्ण जी ने गीता का उपदेश दिया था। तो गीता पे क्या रखते हैं सब लोग? आस रखते हैं, है ना, आस रखते हैं कि किसके ऊपर? गीता जी, गीता जो हमारा पवित्र ग्रंथ है, है ना, तो इस गीता के ऊपर हर कोई क्या रखता है? आस रखे रहता है कि जीवन में इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो आस किसके ऊपर रखोगे? महाभारत काल में गीता, ठीक है। तो रख आस करके याद रखना, रख आस। अब ये रख आस करके याद किए तो रख आस से फिर आपको ये स्थान का नाम याद हो जाएगा, ठीक है। तो रख आस करके याद रखना। र से क्या याद रखना? र से रतनपुर, र से रतनपुर, ठीक है। ख आ रहा है ना, तो ख से क्या याद रखना, खल वाटिका, उसको क्या बोलेंगे, खल्लारी। एक तो रतनपुर, एक खल्लारी, ठीक है। आ से क्या याद रखोगे, आ से आरंग, ठीक है। स से सिरपुर, ठीक है। तो ये चार जगह का नाम याद हुआ क्या? एक अलग से क्या याद रखना जी, एक अलग से आप लोग ये याद रखना, गुंजी दमऊ दरहा के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। गुंजी दमऊ दरहा जांजगीर चांपा में था, अभी ये कौन से जगह पे है, शक्ति, जब विभाजन हो गया जिला, ठीक है। तो ये याद रखे रहना जी, ठीक है। इसको एक टेबल के आधार पे अभी पूरा समझेंगे, लेकिन अभी नाम खाली याद रखो, रख आस करके याद रखना, रख आस, र से रतनपुर, ख से क्या याद रखना, खल्लारी, आ से आरंग, स से सिरपुर। एक एक्स्ट्रा क्या याद रखना आपको, गुंजी दमौदरा, ठीक है। समझ में आया? तो ये स्थल पूछा जाएगा, एक तो किस नाम से जाना जाएगा वो पूछा जाएगा, ठीक, समझ में आया, और ये जगह का नाम पूछा जाएगा। अब चलो एक एक करके हम लोग जगह का नाम देखेंगे, उसमें क्या विशेषता है, कौन से उसका प्राचीन नाम है, ठीक है। तो रख आस करके याद रखना, ट्रिक क्या था, ठीक है। तो सबसे पहले तो जगह का नाम, ठीक है, या स्थल करके याद करेंगे, ठीक है। प्राचीन नाम याद रखना इसका, प्राचीन नाम, ठीक। फिर कौन से प्राचीन नाम देख लिया, फिर कौन सा जिला है, जिला देखेंगे, फिर इसमें से कुछ विशेष तथ्य रहेंगे, उन विशेष तथ्यों को देखेंगे, ठीक। समझ में आया क्या? इन बिंदुओं के आधार पे हम लोग समझेंगे। तो र से देखो पहला चीज, र से क्या याद रखना है, र से रतनपुर, ठीक है। र से क्या याद रखोगे, रतनपुर, ठीक है। इसका जब प्राचीन नाम आप देखोगे तो इसका दो नाम देखने को मिलेगा, एक तो मणिपुर के नाम से जाना जाएगा और एक रत्नावलीपुर, ठीक है। तो फिलहाल आप क्या याद रखो, मणिपुर के नाम से याद रखो, क्योंकि दो बार क्वेश्चन ये मणिपुर से पूछा गया है, ठीक है, तो मणिपुर कहा जाता है। देखो रत्नमणि, रत्नमणि करके तो याद कर सकते हो, है ना, रत्न को ही हीरे जवाहरात मोती मणि यही सब बोलते हो, है ना। तो रत्न को मणि के नाम से जाने जाएगा। ये कौन सा है जिला, इसका पूछा जाएगा तो बिलासपुर। क्या रहेगा? बिलासपुर। ठीक है, तो रतन, रतनपुर को क्या नाम से जाना जाएगा? प्राचीन नाम मणिपुर। कहां पे है? बिलासपुर में। यहां पे दो राजाओं का नाम आपको देखने को मिलेगा, एक तो मोरध्वज और एक क्या है उसका पुत्र ताम्रध्वज। ठीक है, मोरध्वज और ताम्रध्वज के बारे में यहाँ पे जानकारी मिलती है कि रतनपुर को मोरध्वज, राजा मोरध्वज और ताम्रध्वज ने क्या घोषित किया था? अपना राजधानी बनाया था। ठीक है, मोरध्वज और ताम्रध्वज की राजधानी थी। ठीक, पहला चीज तो हम लोग को यह समझ में आ गया किसमें, रतनपुर के बारे में। ठीक है, दूसरा चीज हम लोग फिर क्या देखेंगे जी, खल्लारी, है ना, खल्लारी, इसका प्राचीन नाम क्या था? खल्लवाटिका। इसका प्राचीन नाम क्या था? खल्लवाटिका। कौन से जगह पे है? तो याद रखना महासमुंद। कई लोग घूमे भी होंगे यहाँ पे, है ना। ठीक है, खल्लारी खल्लवाटिका कौन सा था? महासमुंद। विशेष क्या है, यह क्या है जी, जो आपका खल्लारी है उसमें लाक्षागृह, भीमखो, भीम के पद चिन्ह मिले थे। ठीक है, मतलब लाक्षागृह के संबंध में जानते हो ना, जहां तेरह वर्ष का वनवास काट लिया था, एक साल बचा था, अगर उनको खोज लिए तो फिर से चौदह साल का वनवास काटना था। ठीक है ना, तो उस टाइम पे एक जगह पे रहते हैं जिसको क्या कहा जाएगा? लाक्षागृह। लाक्षागृह को फिर क्या आग से जला दिया जाता था। ठीक, वहां से पांडव बच के भाग जाते थे। तो ये सब कहानी आप लोग को याद आता होगा। तो वो जगह कौन सा है? खल्लारी या खल्ल वाटिका, वहां पे क्या है? लाक्षागृह। ठीक है, भीम के पद चिन्ह यहाँ पे मिले। ठीक है, भीम के पद चिन्ह मिले जी। तो ये दो चीज हम लोग को समझ में आ गया। तीसरा चीज देखो, आस से देखेंगे, आ से मतलब क्या? आरंग।
ठीक है, इसके बारे में भी एक अलग जानकारी मिलती है। आरंग का नाम आरे से चीरने के कारण इसका नाम आरंग पड़ा। तो वो सब कहानी के बारे में बाद में देखेंगे, पहले तो ये एक टेबल के आधार पे इसको याद करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, समझ में आया? तो आरंग, इसका प्राचीन नाम क्या था जी? तो प्राचीन नाम जब देखोगे इसका भांडेर देखने को मिलेगा। याद कैसे करोगे? रंग भर दे, है ना, जैसे कलर करते हैं, किसी पेंटिंग करेंगे ना, तो पेंटिंग करते हैं तो क्या बोलते हैं, इसमें रंग भर दे, है ना, कुछ को आसमानी कलर, कुछ को लाल कलर, ऐसे करके तो रंग भर दे करके याद रखना। रंग भर दे, रंग मतलब रंग भर दे से भांडेर। ठीक है, कौन सा जगह मिलेगा जी? जिला आपको रायपुर देखने को मिलेगा। कौन सा जगह देखने को मिलेगा? रायपुर। और किसके बारे में जानकारी मिलेगी आपको? तो मोर ध्वज के बारे में जानकारी मिलेगी, मोर ध्वज के बारे में जानकारी मिलेगी। ठीक है, या मोर ध्वज की कथा से संबंधित होंगे। अब इसको याद कैसे करोगे? आरंग, रंग आ रहा है ना, तो रंग भर दे, रंग भर दे, तो रंग किसका, रंग बिरंगा किसका रहेगा? मोर का पंख, देखे हो ना, तो मोर का पंख, जो उसका पंख रहेगा, है ना, तो वो कैसा रहेगा? रंग बिरंगा रहेगा। तो रंग भर दे कौन सा? मोर वाला, है ना, तो रंग भर दे, रंग, रंग भर दे याद रखना, रंग बिरंगा कौन रहेगा? मोर का जो पक्षी रहेगा वो। ठीक है, तो ये तीन जगह तीन स्थल का नाम याद हुआ क्या? एक तो रतनपुर, रतनपुर का प्राचीन नाम क्या था? मणिपुर के नाम से जाना जाता था। कहां पे है? बिलासपुर में। मोरध्वज और ताम्रध्वज की राजधानी। पहला चीज तो याद रखना, रतनपुर को उस टाइम प्राचीन जो हमारा छत्तीसगढ़, जब हम पढ़ेंगे भी आगे देखोगे तो बहुत से राजवंश जो रहेंगे वो रतनपुर को अपनी राजधानी बनाएंगे। तो मोरध्वज और ताम्रध्वज की राजधानी थी। पहला चीज तो रतनपुर के बारे में याद रखना है। ठीक है, दूसरा चीज खल्लारी के बारे में देखोगे तो उसका प्राचीन नाम क्या था? खल्लारी को खल्लवाटिका कहा जाता है। कौन सा जगह? महासमुंद में। यहाँ पे लाक्षागिरी, भीम के पद चिन्ह, भीम को ये सब मिलेंगे, है ना। तीसरा चीज किसके बारे में देखेंगे? आरंग के बारे में देखेंगे। तो आरंग में रंग भर दे, रंग भर दे करके याद किए, तो आरंग में रंग भर दे मतलब भांडेर उसका प्राचीन नाम रहेगा। कहां पे मिलेगा? रायपुर में। और किसका? मोरध्वज की कथा से संबंधित होगा। ठीक है, किसकी कथा से? मोरध्वज की कथा से संबंधित होगा आरंग का भांडेर। ठीक, तो आस बचा और एक गुंजी दमोदरा बचा, तो दो जगह और बचे जी। ठीक है, दो जगह और बचे, तो दो जगह में पहला चीज कौन सा था? ठीक है, सिरपुर, सिरपुर हो गया क्या? रतनपुर, खल्लारी, आरंग, सिरपुर बचा है और गुंजी बचा है। ठीक है, क्या बचा? सिरपुर, और एक कौन सा बच्चा? गूंजी का दमोदरा। ठीक है, तो सिरपुर कहाँ पे रहेगा पता है सबको? महासमुंद में, है ना। कहाँ पे रहेगा जी? महासमुंद में सिरपुर। पहला चीज इसका लोकेशन हम लोगों ने देख लिया। अच्छा, एक हम लोग क्या देखते थे, इसका प्राचीन नाम भी देखते थे। तो प्राचीन नाम इसका याद रखना, सिरपुर का प्राचीन नाम क्या था? चित्रांगदपुर करके याद रखना, ठीक है, चित्रांगदपुर। ठीक, सिरपुर महासमुंद जिले में स्थित रहेगा। उसका प्राचीन नाम क्या था? चित्रांगदपुर था। ठीक, और ये किसका था जी? अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी थी। जो चित्रांगदपुर था वो क्या था? अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी थी। ठीक है, अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी थी। अब चलो इसको याद करते हैं सिरपुर को। देखो सिरपुर महासमुंद में है, ये तो स्थान पता है। प्राचीन नाम को कैसे याद करोगे? देखो तो चित्र बना रहे हैं, है ना, तो चित्र किसका बनाएंगे जी? सिर का, है ना। सिर का क्या बनाएंगे? चित्र बनाएंगे। चित्र किसका बनाएंगे? सिर का बनाएंगे। ऐसे करके याद रखना। तो सिरपुर चित्रांगदपुर, चित्र बनाना है सिर का, सिर मुंडी का, है ना। तो सिरपुर चित्रांगदपुर ये याद हो गया। किससे संबंधित है? तो अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी से संबंधित है। जो चित्रांगदपुर है वो अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी से संबंधित है। ठीक है, समझ में आया? एक लास्ट देखने को मिलता है गूंजी दमोदरा, दोनों को एक साथ याद रखे रहना, गूंजी दमोदरा, गूंजी दमोदरा। इससे होगा क्या, तो जो गूंजी है उसको, उसका प्राचीन नाम जो है वो दमोदरा ही है। वर्तमान में ये किसमें आता है जी? शक्ति में। जब जिला विभाजन हुआ, उस जिले विभाजन के बाद शक्ति में, पहले ये किसमें आता था? जांजगीर चांपा में। ठीक है, तो गूंजी का प्राचीन नाम क्या है? दमोदरा। कौन से जिला में है? शक्ति जिला में। विशेष क्या है, जो जैन तीर्थंकर ऋषभ देव है, प्रथम जैन तीर्थंकर, तो ऋषभ देव के बारे में यहाँ पे जानकारी मिलती है।
ठीक है, किसके? ऋषभ देव से संबंधित स्थल। ठीक, नाम याद हुआ क्या इतना? सिरपुर, महासमुंद, गुंजी दमोदरा, शक्ति किससे है? शक्ति जो है ऋषभ देव से संबंधित है, जबकि सिरपुर आपका किससे है? महासमुंद में। चित्रांगदपुर उसकी प्राचीन है, प्राचीनतम नाम है। याद कैसे करोगे? चित्र, चित्र किसका बनाएंगे? सिर का बनाएंगे, अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन। ठीक है, तो ये पांच स्थल आपको देखने को मिलेंगे। फिर से एक बार देख लो कौन कौन से पांच स्थल हैं। रख आस करके ये पांच स्थल याद रखना है हम लोग को। र से रतनपुर, ख से खल्लारी, आस से आ से आरंग, और स से क्या याद रखेंगे हम लोग? स से सिरपुर। गूंजी दमौधरा अलग से याद रखना है, गूंजी उसका नाम रहेगा, वास्तविक नाम, और प्राचीन नाम इसका क्या है? दमौदरा। ठीक है, कौन से जिले में रहेगी? शक्ति किससे संबंधित है? तो ऋषभ देव से संबंधित स्थल। ठीक है, क्लियर समझ में आया? ठीक है जी, तो महाभारत काल में इतना याद रखे रहना है। ठीक, एक चीज और आरंग के बारे में यहां पे देखेंगे तो आरंग के संबंध में क्या किंवदंती देखने को मिलेगी? किंवदंती, किंवदंती मतलब क्या है जी? प्राचीनतम जो कहानी है। ठीक है, जैसे बड़े लोग, बुजुर्ग लोग सुनाते हैं ना अपने पोता को, बेटा को कहानी, तो किंवदंती है कि आरंग का नामकरण कैसे पड़ा? नामकरण, ठीक है, तो आरंग का नाम कैसे पड़ा? आरे से अंग को चीरने के कारण। किसके कारण? आरे से अंग को चीरने के कारण क्या पड़ा? आरंग पड़ा। ठीक है, आरे से अंग को चीरने के कारण क्या पड़ा? आरंग पड़ा। अब ये क्या है जी? देखो, आरंग किससे संबंधित है? दो राजा से संबंधित है बोला हूं। एक कौन से राजा? दो राजा से संबंधित है बोला हूं। एक मोरध्वज, एक क्या है? मोरध्वज, और एक कौन सा है? ताम्रध्वज। ठीक है, मोरध्वज और ताम्रध्वज दो राजा रहेंगे। मोरध्वज पिताजी रहेंगे, इनके बेटे का नाम क्या है? ताम्रध्वज है। ठीक है, तो जब महाभारत का युद्ध खत्म हुआ, किसका? महाभारत का युद्ध खत्म हुआ, तो श्री कृष्ण जी ने क्या कहा कि अश्वमेध यज्ञ करवाए। जैसे रामायण में भी अश्वमेध यज्ञ हुआ था, है ना, जिसको पकड़े कौन थे? लव कुश पकड़े थे, उस घोड़े को छोड़ दिया जाता था, है ना। तो वो जहां भी जाता था वो साम्राज्य को उनके काल में शामिल कर, उनके साम्राज्य में शामिल कर लिया जाता था। तो सेम कहानी किसमें हुई? यहां पे हुई। कौन से दो राजा थे? मोरध्वज और ताम्रध्वज। ठीक है, तो महाभारत काल में क्या कहा गया, अश्वमेध यज्ञ करवाया गया। अश्वमेध में यज्ञ का घोड़ा छोड़ा जाता है, तो वो घोड़ा को छोड़ दिया गया और उसके देखरेख की संबंध में किसको वहां पे मतलब कारोबार कार्यभार किसको सौंपा गया, अर्जुन जी को, क्योंकि एक कुशल धनुर्धारी थे, योद्धा थे, है ना। तो उनको क्या किया गया, कार्यभार दे दिया गया कि घोड़ा जहां जहां विचरण करेगा वो क्षेत्र कहाँ, पांडवों के क्षेत्र में आ जाएगा, शामिल हो जाएगा। पहला चीज तो ये समझ में आया यहाँ पे। फिर वहां हुआ क्या कि जब वो घूमते घूमते सब जगह विचरण करते करते कहाँ पहुंचा, रतनपुर पहुंचा। कौन सा, जो अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा था, ठीक है, यज्ञ का घोड़ा वो कहाँ पहुंचा जी, रतनपुर पहुंचा। ठीक, तो रतनपुर जैसे ही पहुंचा तो वहां पे जो ताम्रध्वज है, ठीक, वो क्या था, बचपन से ही धनुर्विद्या में निपुण था, ठीक, युद्ध कला में पहले से ही पारंगत था, ठीक है जी, समझ में आया। तो युद्ध कला में पहले से ही पारंगत था कौन, जो ताम्रध्वज है, ठीक। तो ताम्रध्वज पहले से ही युद्ध कला में निपुण था। तो जब ये घोड़ा वापस चरते चरते कहाँ आया, आपका रतनपुर आया। तो रतनपुर जैसे ही आया, ठीक है, तो रतनपुर जैसे ही आया तो ताम्रध्वज ने घोड़े को पकड़ लिया। किसने, ताम्रध्वज ने। ताम्रध्वज ने घोड़े को पकड़ लिया। फिर अर्जुन के साथ क्या हुआ, उसका युद्ध हुआ, लेकिन बीच बचाव करते हुए श्री कृष्ण भगवान वहां पे आ गए और मतलब बीच बचाव नहीं हुआ, वहां पे युद्ध हुआ। ताम्रध्वज ने अर्जुन को घायल कर दिया और घोड़े को जो है, घोड़े को लेकर के अपने राज दरबार ले गया। कौन, ताम्रध्वज, ठीक है। बीच बचाव की घटना वहां पे नहीं हुई, जैसे रामायण काल में बीच बचाव हो गया था, वाल्मीकि ऋषि जी आ गए थे, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो ताम्रध्वज है उसने युद्ध का घोड़ा ले गया अर्जुन को वहां पे घायल करके, ठीक है। तो जैसे ही अर्जुन घोड़ा लेने के लिए उसके राज दरबार में गया तो वहां ऑलरेडी श्री कृष्ण बैठे हुए थे। कहां पे, जो वहां आसन है वहां आसन पे श्री कृष्ण बैठे हुए थे। तो अर्जुन इतना देख करके ही उसको स्पष्ट हो गया कि जिससे मैं हारा हूं वो भी क्या है, एक कुशल योद्धा है और श्री कृष्ण का अनन्य भक्त है, इसीलिए मैं इससे हार गया, ठीक है। तो श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना करने लगे कौन, अर्जुन। क्या बोलने लगे कि मेरे से भी ज्यादा भक्ति इसके में है, तो मैं इसके भक्ति की परीक्षा लेना चाहता हूं या देखना चाहता हूं। तो श्री कृष्ण भगवान भी बोलते हैं ठीक है, और दोनों ब्राह्मण का वेश धारण करके आ जाते हैं। कौन, श्री कृष्ण भगवान और अर्जुन। किसके पास आते हैं, मोरध्वज के पास।
मोरध्वज से क्या रिक्वेस्ट किया जाता है कि उनके साथ, मतलब श्री कृष्ण और अर्जुन के साथ एक शेर को भी लेके आते हैं, मतलब शेर भूखा है बोल देते हैं, और लाकर लाकर तीनों आते हैं और किसको, मोरध्वज को क्या बोलते हैं कि ये शेर भूखा है, बहुत दिन से नहीं खाया है, इसको किसी नर का ही मतलब किसी मनुष्य का मांस चाहिए, ये बोलते हैं, ठीक है। तो फिर वहां पे आगे की घटना क्या होती है, वहां पे एक शर्त रखा जाता है, किसके द्वारा, उन ब्राह्मणों के द्वारा, और उन ब्राह्मणों के वेश में ही कौन आया है, श्री कृष्ण भगवान और जो अर्जुन है वो आए हैं। उन्होंने एक शर्त रखा कि जो मांस चाहिए वो किसी न, किसी पुरुष का चाहिए, नर का चाहिए, और वो क्या होना चाहिए, आ, आरा जो रहेगा है ना, आरी, आरी से चीर के उसको शेर को खिलाना है, उसके शव को, ठीक है। तो ये वहां प्रस्ताव रखते हैं कौन, ऋषि लोग एक कंडीशन रखते हैं, शर्त रखते हैं। तो जो मोर ध्वज रहता है वो बेचारा क्या करता है, शेर भूखा है नहीं खाएगा तो मर जाएगा करके अपने ही बेटे जो ताम्रध्वज रहते हैं उनको आरे से चीर देते हैं और उनको खाने के लिए दे देते हैं। तो इससे अर्जुन भी भावुक हो जाते हैं और श्री कृष्ण भगवान, तो वो दोनों अपने असली रूप में आ जाते हैं और बोलते हैं तथास्तु, आप हमारी जो परीक्षा है उसमें सफल हुए, I hope आप भी हर किसी परीक्षा में सफल हो, जैसा भी आप एग्जाम दो उसमें आपका रैंक निकले, ठीक है। तो फिर क्या हो जाए है वहां पे उनके बच्चे को श्री कृष्ण भगवान जीवन दान दे देते हैं, मतलब उनके सामने में फिर से जीवित हो जाते हैं। मतलब इसी के नाम से ही आरे से अंग को चीरने के कारण ही इसका नाम क्या पड़ा था, आरंग। ये इस कहानी से या इस किंवदंती से देखने को मिलती है, ठीक है, समझ में आया। तो ये कहानी थी जी किसके संबंध में, आरंग के संबंध में। तो आरे से अंग को चीरने के कारण इस क्षेत्र का नाम क्या पड़ा, आरंग पड़ा था, ठीक है। तो ये महाभारत काल की घटनाक्रम में आपको इतना ही जानना है। एक तो इसके जगह का नाम याद करना है, ठीक है, किसको याद करना है, एक तो जगह का नाम याद करना है, एक तो इसके कौन-कौन से पर्व में या कौन-कौन से जगह में इसके नाम का उल्लेख मिलता है। तो महाभारत काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता है, स्क्रीनशॉट ले लो इसको जल्दी से। प्राग कौशल, ठीक है। बस्तर को किस नाम से जाना जाता है, कांतार के नाम से। भीष्म पर्व में महानदी का नाम चित्रोत्पला के नाम से, सभा पर्व में कौशल के नाम से उल्लेख मिलता है, ठीक है, पहला चीज। दूसरा चीज इसके स्थल के बारे में पूछा जाएगा, तो स्थल में इसको किस नाम से याद रखना, रख आस करके याद रखना, रख आस करके याद रखना। र से रतनपुर, ख से खल्लारी, आ से आरंग, स से सिरपुर, ठीक है। एक गूंजी दमाव दरहा अलग से याद रखना, ठीक है। अब इसको इन आधार पे हम लोग बाइफरगेट किए। आप सबका स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स बनाओ इसका प्रॉपर।
ठीक है, तो ये रामायण काल, महाभारत काल हो गया, समझ में आ गया। अब हम लोग जो अगली कक्षा करेंगे वो अब राजवंश से, मतलब जैसे मौर्य हो गया, गुप्त हो गया, फिर उसके बाद क्षेत्रीय राजवंश से हम लोग पूरा का प्राचीन इतिहास खत्म करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बने रहे Yogendra Sahu Classes के साथ। Thank you, धन्यवाद।